नमश्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वागत हैं दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 और 27 दिसंबर के आपके राशी के महा राशी फल के बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी अश्मे बर्चिली है या फिर एनवर्शरी है आप शबी आपके राशी पर क्या होगा यह निकिन चीजाओं को लेकर आश्मे आपको सावधने नहोगा और आगर कौन कौन शेकारी आपके लिए भागे शलूंगे दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही मिशना करें और सुरूश लेकर अंत तक जरूर देखें वीडियो के अंत में बह ज्यादा लाब कारी बना पाएंगे उससे पहले दोस्तों यह आप चनल पर नई हैं तो दोस्तों निवेदन हैं चैनल को भी शब्सक्राइब कर लें शाथी बेल आइकन को प्रेश करके और पर्श लेट कर दें वह दोस्तों बात करते हैं जान लेते हैं पहले गरहों के हरी बियुआर में हम राख जया brush यह दोस्तों सब्सक्राइब करें बनाभर्या हो जांगे दोस्तों द Throw Man के शुबाइब कोई भी शुबाइब और मैत्वन कार्मियों को बोल जेंब ना करें तो दोसों यह शुमेरेगा शाम के चार बचकर पचीस मिट चलिकर शाम के पांच बचकर 24 मिर्ट तक और दोसों चनर माई दिन शिंग राशी को प्रांद कन्या राशी में शंचार कर जाएंगे में दोसों अगले दिन 27 दुसमर की बात करें तो शौम वार के दिन होगा किश्म बाच की अश्चमी तिती रेगी हस्त नाम का इस दिन अच्छत रहेगा दोसों इस दिन शौबा के नाम का शुबयोग और शौबा नाम का शुबयोग के उपरांती इस दिन अत्ति गंड नाम का भी शुबयोग रहने वाले हैं यह दोसों और राहू कल के शमय दिन शौबा की 8 बचकर 29 मिर्श लेकर शौबा की 9 बचकर 29 मिर्श रहेगा दोस्तों चंद्रमा इस दिन कन्य राश्य पर रिष्ण चार करेंगी तो आई दोस्तों बात करते हैं इन दोद्रों की जो गरों की स्थी है और चंद्रमा की जो गोचर है आपकी राश्य पर क्या-क्या परवाव लेकर आती है चलिए दोस्तों बात करते हैं पूरे विश्तार से इन दोस्तों ये जो आपके लिए शमय होंगे इन दोस्तों इन दोस्तों इनदनों में एक दूसरे Shell की भावना आपको रखने चाहिए बर्याश करने सब्सक्राइब आपके अंदर यह चंता फाई जाती है वह को आपको शामना भी करना पड़ेगा वह दोस्तों इंदों में आपके लिए जो समय होंगे कुछ नई तरह की जिम्दारियों वाला समय होगा कुछ ऐसे काम जो है आपको यह श्मी करने पड़ सकते हैं जिनमें आपने अभी तक जो है अपना हाद भी नहीं आजमाया था दोस्तों यह को थोड़ा तनाव और परिशानी दे शकता है नई लोगों से यह श्मी जो है आपके मुलाकात के अशार हैं जिनके साथ नए रिष्टों का आरम भी होगा यदि किसी परकार का निरले लेने की आप यह समय सोच रहे हैं तो यह श्मी आपके लिए उचित समय होगा आप यह अश्मी निरले ले शकते हैं आपको अपने कंपट जों से यह श्मी बाहर कदम उठाना चाहिए वह दूस्तों इंदिनों में अगर आपकी करेर को लेकर बात करें तो यह जो आपके लिए शमय होंगे करेर के मामले में दफ्तर में आप जो है काम पर धवाव अधिक ठकान हो सकता है आप इन ठकानों को अनभव यह शमी करेंगे वह दूस्तों इन दिनों में यह जो आपके लिए दिन होंगे अगर आपकी लव लाइफ के बात करें तो आपकी रोमेंटिक लाइफ यह शुकुन देने वाली रह सकती है आपकी सोच में एक पोजिटिविटी रहेगी जिसे आप अपने पार्नर का पर्वहाव भी समय सकते हैं अपने पार्टनर जो हैं किसी में दिन तो यह बातों को ध्यान रखें कि हमें अपने वानी पर जो है स्यम रखना चाहिए वह दोस्तों अगर आपकी जो हेल्थ को लेकर बात करें तो मानसिक तनाव की कारण आप यस्ट में परिशान रहेंगे क्योंकि दोस्तों अफिस का काम आपके उपर इन दुनों ज्यादा ही रहेगा आपको अपने स्वास पर विशेज ध्यान रहने की जो है आवशक्ता होगी दोस्तों इन दुनों में आपका भागिशाली रंग रहेगा शफेद और भागिशाली अंक रहेगा तीन वहीं दोस्त पारिवरय स्देस्थिक के साथ किसी तीरतिव अस्टान की यात्रा के लिए मता पिता को यात्रा कराकर उनका अशिरुबाद लेंगे भाले धुर्म होगा मगलग कि द्धन को लेकर बात करें तो यह जो और आपको अधिक कुशल बनाने में मददगार होगा आप वहले शहीज चीजों का जो न्याई करने में सक्चम होगे जो आपको ऑफिस के रूटीन काम का तेजी से पूरा करने में मदद करेगा वहीं दोस्तों इन दिनों में आपकी जो है पारिवर्य जीवन की बात करें तो इन दिनों में पारिवर्य जीवन से समदेत मामले आपके लिए अधिक प्रैक्टिकल हो सकते हैं आपके प्यार को ऐसा लग सकता है कि आप वनी भावनों को सही तरीके से व्यक्त करने में अस्तमर्थ हैं दोस्तों इन दिनों में इस बात का आप अशर आपकी लव लाइफ फ्रह भी पड़ेगा तो खास इन बातों कहाँ ठीम्लार्ख्य कि devo अर्थिक स्थितीगी बात कृए तो यह जो आपके लिए समय हुँगे इन दिनों में यदि आ अभी तक सयर बाजार में माश नहीं किया है तो दोस्तों यह हैं इस दिसा में कदम में भी आप सक्चम होंगे आपकी जो क्रियेटिव एनरजी है यह से में हाई लेवल पर रहेगी यह से में दोस्तों आपको खुद को जो है अच्छे मूड में रखना चाहिए आप जो है कुछ आयोजन बनाने के एक्चू होंगे दोस्तों इंदरों में गनेज जी कहते हैं कि जो आपके लिए शमय होंगे इंदरों में आपके अपने दिंचरिया की योजना बनाने के लिए बहुत अच्छा रहेगा तो दोस्तों इंदरों में नया आर्थिक करार जो अंतिम रूप लेगा और धन आपकी तरफ आएगा शाम के शमय जो आपके लिए शमय होंगे अपने जीवन साती के साथ भाहर खाना या फिर फिल्म देखना आपको शुकुन देगा और दोस्तों इस शमय होंगे खुश मिजाज आपको बनाए रखेगा रोमांस के लिए जो दिन होंगे इन सभी दिनों में आपके लिए बहुत ही अच्छा दिन होगा आप जो है दूसरे दिनों की तुलना में अपने लक्षियों को यसमें कुछ ज्यादा ही मुचा तरकरता ही कर सकते हैं अगर परिणाम आपकी उम्मीद के मुतावित नो आए तो दोस्तों आपको निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि एसी कई शारी चीज़ें होंगी जिनकी तरफ तुरंत गौर करने की आवशकता है दोस्तों इंद्रों में जिवन साथी की किसी बात को गंबिरता शे नो लें इससे दोस्तों आपके इस्तिती में जो विवाद हो शकता है दोस्तों यह जो दिन होंगे आपके लिए रात को आप दूद पानी वा चीनी को जो है सिरहने रखकर सुबक किसी विरिक्ष में डाल दें इसे दोस्तों आपके बिजनस और नोकरी में जो भी रुकाउटें आ रही है उनमें रुकाउटें खत्म होंगी अब आपको बिजनस और नोकरी में यश में फाइदा होगा दोस्तों यश में आपको कौन से उपाएं को करना चाहिए दोस्तों यश में अगर आपका बिजनस अच्छा नहीं चल रहा है तो दोस्तों यश में आपको बिजनस ओफिस में उत्तर या फिर उत्तर पूर उदिशा में एक फिश एक भागिशाली होंगे